फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही tasty recipe लेके आए हैं। तो बनाने में बिल्कुल इजी है और बहुत ही हेल्दी टेस्टी है फ्रेंड। तो ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आने वाला है। तो ये ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आप चाहे तो सैलो फ्राई, डीप फ्राई अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिए हैं ये सूजी। तो सूजी बारीक या मोटी कोई सा भी ले सकते हैं, ऐसे रिजल्ट अच्छा होगा जो कि बारीक वाला ही ले तो इससे अच्छा होगा। अगर मोटी वाली है तो इस तरह से मिक्सी जार में ग्राइंड करके लीजिएगा तो इससे रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो देखिए हम एक कटोरी सूजी लिए हैं और दो से तीन चम्मच के करीब हमने दही डाल दिए हैं। आपके पास दही नहीं है तो पानी का और नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ कर डाल लीजिएगा। दही डालने से हमारा टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए इसे हम फाइन पेस्ट बना लेते हैं। बिल्कुल भी पानी का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हुए देखिए इसका हम फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसमें अभी फ़िलहाल इसमें पानी का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। इसे हमें गाढ़ी सी पेस्ट एकदम लची बिल्कुल लज्जा सा पेस्ट हमें बनाकर तैयार करना है। देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे ही। अब क्या करेंगे, थोड़ी सी पानी हम मिक्सी के जार में रखकर धोकर इसमें हम डाल देंगे। तो बहुत थोड़ी सी हम डालेंगे, देख सकते हैं बहुत थोड़ी सी हमने पानी डाले हैं। तो ज़रूरत के हिसाब से इसमें धीरे धीरे पानी ऐड कर सकते हैं, ज़रूरत हो तो। तो देख सकते हैं अब इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं जाएंगे जाएगा। तो हम इसे रखेंगे रेस्ट के लिए ताकि सूजी जो हमारा है बढ़िया से सेट हो जाए। उसके बाद पानी ज़रूरत लगेगा तो डालेंगे, वरना नहीं डालेंगे। तो अब लिए हैं ये दो हमारे बड़े साइज़ का आलू था तो उसे हमने ग्रेट कर लिए हैं और एक मिक्सी बॉल में हम इसे ट्रांसफ़र कर लिए हैं। तो देखिए ये आलू और suji ka nasta है, बहुत ही क्रंची बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, ट्राई कीजिएगा। अगर चाहे तो सूजी के जगह आप चावल का आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि चावल का पीस के ले सकते हैं, आटे का नहीं। तो अब क्या करेंगे, सब्जियां में ऐड करें। देखिए बारीक कटा हुआ प्याज ले लिए हैं, एक मीडियम साइज़ का था। ग्रेटेड अदरक लहसुन लिए हैं, दो से तीन कलिया को हमने इस तरह से ग्रेट कर लिए हैं। बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च लिए हैं, सारे को हम डाल दिए हैं। और एक टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ का, जिसे हम बीच का हिस्सा निकाल दिए हैं और इस तरह से बारीक काट कर ले लिए हैं। फ्लेवर के लिए हम डाल रहे हैं काली मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी थोड़ी सी डालेंगे भुनी जीरा पाउडर, बिल्कुल ऑप्शनल है, स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी डालेंगे गरम मसाला, तो ये ज़रूर से डालिएगा अच्छा टेस्ट के लिए। साथ ही जाएगा इसमें चाट मसाला, अगर चाट मसाला नहीं है तो आमचूर डाल सकते हैं, या ये भी नहीं है तो थोड़ी सी नींबू का रस निचोड़ कर डाल लीजिएगा। स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे, यानी कि चाट मसाला में भी नमक रहता है तो उसी हिसाब से हमें नमक डालना है।
अब इसमें जाएगा ये लाल मिर्च पाउडर। तो हम तीखी ज़्यादा पसंद करते हैं तो हम डाल लिए हैं, अगर तीखे नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिए हैं। सारी चीज़ को बढ़िया से मिक्स करेंगे तो बहुत ही अच्छा से हमें हाथों से मिक्स करना है ताकि बढ़िया से ये डो के फॉर्म में आ जाए। तो आप देख सकते हैं फीलिंग के हिसाब से ही कि हमारा रेसिपी कितना चटपटा बन सकता है। तो सच में फ्रेंड्स यकीन मानिएगा कि इतना चटपटा बना था कि बार बार बनाने का मन करेगा और बच्चे आपको बिना बनाए छोड़ेंगे नहीं, बनवाएँगे ही। तो देखिए मेरे बेटा तो बोला मम्मी आज के लिए हो गया तो कल ज़रूर से बना देना। मैं बोले ठीक है बना देंगे। तो चलिए आज देखिए बनाते हैं। तो थोड़ी सी हाथों में तेल को ग्रीस कर लिए हैं और इस तरह से नींबू का साइज़ में आप बड़े छोटे कोई सा भी शेप दे सकते हैं। तो हम देखिए इस तरह से गोल कटलेट के आकार दे दिए हैं बढ़िया से और इसे इस तरह से हम रख लिए। तो देख सकते हैं ऐसे ही हम एक और बताते हैं, बनाकर दिखाते हैं। तो देख सकते हैं इसी तरह से इसे भी हम बना लिए बिल्कुल चिकना सा। तो देख सकते हैं अगर चाहे तो ये माने आलू का मिक्सर गीला है तो इसमें एक से दो ब्रेड को पीस कर ग्राइंड करके डाल सकते हैं, इसे थोड़ा बढ़िया सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए सारे को हमने बना लिए हैं इसी तरह से टिक्कियाँ। अब ले लिए हैं जो सूजी का डो था वो लिए हैं, उसमें डाल दिए थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाले हैं, थोड़ी सी जाएगा करी पत्ता, बिल्कुल ऑप्शनल है लेकिन है तो डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है, फ्लेवर भी अच्छा आता है। तो साथ ही डाल दिए थोड़ी सी हम हरे धनिया। तो करी पत्ता हरा धनिया ज़रूर से डालिएगा है तो। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी नमक, एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे और थोड़ी सी हम डालेंगे कलौंजी। ये क्या होता है, दोनों से बहुत ही क्रंची सा टेस्ट आता है, बहुत ही मस्त बनता है फ्रेंड्स। तो ट्राई कीजिएगा, उसके बाद हमें कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा कि हम हमारा बताया हुआ रेसिपी कैसा लगा। बहुत ही मस्त बनकर तैयार होता है, आपका खुद भी मन करेगा कि मैं हर दिन ये बनाकर खाऊं। तो सारे चीज़ को कर लेंगे मिक्स। आप देखिए इसका थिकनेस देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमें रखना है, पतला नहीं करना है वरना हमारा रेसिपी अच्छा नहीं बनेगा। सारे चीज़ को मिक्स कर लिए हैं। तो अब क्या करेंगे, लास्ट में हम डालेंगे दो चुटकी के करीब हमने इसमें मीठा सोडा यानी कि बेकिंग सोडा हमने डाले हैं, दो चुटकी, बस ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए दो दो चुटकी हम डाल लिए हैं, उसे बढ़िया से मिला लेंगे। तो ये डालिए जब तक कि हम बनाने जा रहे हैं उस समय इस्तेमाल लास्ट में कीजिएगा। तो लीजिए इधर हमारा तेल भी चढ़ा हुआ है, जब हम गैस ऑन किए हुए हैं, तेल हमारा गर्म हो गया है। तो क्या करें, एक टिक्की लिए हैं और इस तरह से डिप करके हमें फोक सहायता से या तो हाथों से जैसे भी आसानी हो उस तरह से लेना है और इस तरह से चमचा को पलटते हुए हमें डालना है, क्योंकि अंदर बढ़िया से हमारा कोटिंग नहीं होता है। तो देखिए इस तरह से हम पलट कर डाले हैं और ऊपर से कोटिंग कर दिए हैं। तो इसी तरह से हम जितना भी डलेगा हम कढ़ाई में डाल लेंगे, बिल्कुल इसी तरह से पलटते हुए और ऊपर से कोटिंग करते हुए। तो सूजी से बना हुआ रेसिपी ऐसे भी क्रिस्पी होता है और अगर इस तरह से बनाएँगे तो इसका तो कोई जवाब ही नहीं है, इतना टेस्ट में इसका आगे है कि कोई बात ही नहीं बता सकते हैं। बहुत ही क्रंची और टेस्टी है फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, ऊपर से बढ़िया से सीख जाए इसलिए हम हल्का हल्का तेल इस तरह से ऊपर हम डालते जाएँगे ताकि ऊपर का भाग भी हल्का ड्राई हो जाए, तो पलटने में हमें दिक्कत नहीं आएगा। तो इस तरह से ज़रूर कर दीजिएगा। देख सक, देख सकते हैं बहुत ही इजीली ये पलट भी गया है और चिपका भी नहीं है, बहुत ही आसानी से ये पलट गया है। तो इसी तरह से हम इसे उलटते पुलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक सेंक लिए हैं। बचे हुए पीसेज भी इसी तरह से हम फ्राई करके मिलते हैं। तो देखिए सारे को हमने फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कितना मस्त कलर भी आया है और खाने का तो इसका कोई टेस्ट नहीं है फ्रेंड्स, बहुत इजी बनता है और बहुत ही चटपटा टेस्ट आता है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं सर्व किए हैं। आप अपने हिसाब से जो भी चटनी या केचप के साथ आप खाना चाहते हैं, जो भी पसंद है उसके साथ आप सर्व कीजिए। और हमें हमारा अपना राय हमसे ज़रूर से साझा कीजिए कि हमारा बताया हुआ रेसिपी कैसा लगा। देख सकते हैं इसका क्रंच आप देख सकते हैं, इसका आवाज़ सुन सकते हैं। देखिए एक तोड़ कर दिखाते हैं। तो देखिए कितना अच्छा आवाज़ से ही पता चला होगा कि कितना मस्त, और देख देखिए अंदर से कितना अच्छा देखने में ही लग रहा है, मुंह में पानी आ रहा होगा फ्रेंड्स। तो मैं सच में मेरा यकीन कीजिए बहुत ही टेस्टी बनता है और वीडियो को पूरा देखिएगा तभी अच्छा बनेगा, पूरा वॉच कीजिएगा। अगर आज का रेसिपी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। नीचे दिए गए एक लाइक का बटन है उस पर ज़रूर से क्लिक कीजिएगा। हमारा सपोर्ट कीजिए, हमें आगे बढ़ाइए फ्रेंड्स, हमें बहुत ज़रूरत है आप लोगों को सपोर्ट का, तो प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमारा फ्रेंड्स। तो चलिए ये देखिए कितना अच्छा से हमारा देखने में ही अच्छा लग रहा है, तो खाने में तो इसका कोई बात ही नहीं बता सकते हैं। बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स, बच्चे बड़े सभी को मन भा जाएगा, सभी इसे दीवाने हो जाएंगे इसके, तो बार बार बनाने के लिए बोलेंगे। अगर लंच बॉक्स में देना है तो भी दीजिए। ऐसे ही हमारा रेसिपी देखिए, एंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए thank.